साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो खास तौर से रीट कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है। रीट के वो कैंडिडेट्स जो रीट परीक्षा के अंदर सिलेक्शन की दौड़ में है, वो कैंडिडेट्स इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ख़ास तौर से ये वीडियो है वो Reet L 2 English के कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है और बाकी के जो सब्जेक्ट के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी ये महत्वपूर्ण है। आप थंबनेल देख चुके होंगे, इस थंबनेल को पढ़ कर के आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आज की वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है। तो अप्रैल महीने के फर्स्ट वीक में रीट का जो रिज़ल्ट है वो जारी हो जाएगा और जो कैंडिडेट्स सिलेक्शन की दौड़ में है वो रिज़ल्ट से पहले पहले इन Documents को तैयार रखे, क्योंकि रिज़ल्ट आने के बाद ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, पाँच से सात दिन टाइम मिलने वाला है। तो उससे पहले जो दौड़ के अंदर है वो जो जो मैं Documents बता रहा हूँ उन Documents को तैयार रखें। इंग्लिश के कैंडिडेट्स की बात करें तो कौन से कैंडिडेट्स डॉक्यूमेंट तैयार रखें, कितने पर्सन जिनके सही हो रहे हैं वो तैयार करें, वो इसमें जानेंगे। और साथ में Reet Level 1 और Reet L 2 के जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो इन इन Documents को पहले से तैयार करवा करके रखें, ताकि रिजल्ट आने के बाद ज़्यादा कोई आपको यानी कि प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़े। तो वीडियो को पूरा देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह की और जानकारी लेने के लिए बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाए सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो साथियों, Reet Councelling 2023 जो कि अप्रैल महीने में शुरू हो जाएगी, ख़ास तौर से इंग्लिश की बात करें और अन्य सब्जेक्ट की भी बात करेंगे, उसमें दो गुणे के Documents है वो वेरिफिकेशन होगा। तो सबसे पहले इंग्लिश वाले कैंडिडेट्स के लिए कितने क्वेश्चन हो वो Documents तैयार रखें, वो आगे अपन बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जितने भी Documents मैं आपको बता रहा हूँ उन Documents की दो दो कॉपी व मूल दस्तावेज आपके पास होना चाहिए, मतलब दो दो फोटोकॉपी। लगभग 20 Documents ऐसे हैं जो कि मैं आपको बताने वाला हूं जो कि Documents Verification के टाइम चलेगा। तो सबकी दो दो फोटोकॉपी होनी चाहिए और ओरिजिनल कॉपी आपके पास होनी चाहिए Documents Verification के बाद। अब आगे बढ़ते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात कि कौन से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो Documents तैयार करवा करके रख सकते हैं। इंग्लिश की खास तौर से बात करें तो जिनके 78 के आसपास क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो सारे कैंडिडेट्स, क्योंकि दो गुणे की लिस्ट जारी होगी और दो गुणे में 78 के आसपास, यानी जो एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं वो लगभग 76 78 के आसपास जिनके नंबर बन रहे हैं वो अपने Documents जारी रखें, तैयार रखें। और बाकी ओबीसी के ये मान के चलिए 80 या 80 प्लस के जो है ओबीसी और जनरल, ईडब्ल्यूएस, एमबीएस, ये जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो अपने Documents है वो तैयार रखें, क्योंकि दो गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। अब बात करते हैं एक एक यानी Documents की, कौन कौन से Documents आपको तैयार रखने हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं आपको बता चुका हूँ, ये 20 Documents मैं आपको बता रहा हूँ। 20 Documents की आपको दो दो फोटोकॉपी होनी चाहिए। दो दो फोटोकॉपी के अलावा आपके पास क्या होनी चाहिए, आपको ओरिजिनल यानी कि होना चाहिए, और आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी सात से आठ फ़ोटो आपके पास होने चाहिए। सबसे पहले देखिए, पहला जो डॉक्यूमेंट चाहिए आपको क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए, एक नंबर हो गया। और दो, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तो कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके प्रमाण पत्र हैं वो स्कूल के अंदर ही पड़े हैं, मार्कशीट केवल उनके पास है, तो वो पहले ही रिजल्ट आने से पहले अपने प्रमाण पत्र जिस स्कूल से उन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ पास की थी उनके प्रमाण पत्र भी ले करके अपने पास रख ले। तो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट और उनकी फ़ोटोकॉपी करवा के रखे और उन दोनों के प्रमाण पत्र। तीसरा डॉक्यूमेंट की बात करें, जन्म प्रमाण पत्र। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना हुआ है, तो वो अपने पंचायत के अंदर या तहसील के अंदर, नगर पालिका जिनके पड़ती है तो नगर पालिका क्षेत्र के अंदर जा कर के अपना जन्म प्रमाण पत्र ज़रूर बनवा ले। जन्म प्रमाण पत्र है ये कंपलसरी हो चुका है, तो सबका बर्थ सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। टेंथ वाले डेट ऑफ बर्थ के अलावा जन्म प्रमाण पत्र भी मांगने लगे हैं। अब अगला देखिए, ग्रेजुएशन मार्कशीट। अगर कोई बीए का आर्ट का कैंडिडेट्स है तो वो बीए की मार्कशीट रखे, साइंस का है तो बीएससी की, और साथ में ग्रेजुएशन की डिग्री। जिनके पास डिग्री नहीं है तो वो डिग्री अपने पास ज़रूर रखे, क्योंकि डिग्री होना कंपलसरी है। तो चौथा क्या हो गई, ग्रेजुएशन। आपने जो बीए, बीएससी, बीकॉम जो कुछ भी किया है वो, और साथ में ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी ज़रूरी है। ये पांच Documents हो चुके हैं इस तरह से टोटल। अब बात करें बीएड मार्कशीट। अब जो लेवल फर्स्ट से है वो तो क्या करेंगे, बीएसटीसी के मार्कशीट कर लेंगे, दोनों साल की है तो दोनों साल की, और एक साल में जिन्होंने किया है तो वो एक साल की, और उसके बाद बीएसटीसी या बीएड की डिग्री, ये भी महत्वपूर्ण है। अब इसके बाद अपन आगे चर्चा करते हैं, जाति प्रमाण पत्र आपका पा, आपके पास होना चाहिए। जाति प्रमाण पत्र ध्यान रखिएगा छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर छः महीने से ज़्यादा पुराना हो चुका है तो आप नया जाति प्रमाण पत्र के लिए आज ही आवेदन कर दीजिए। मूल निवास चाहे पुराना हो, मूल निवास होना चाहिए। और आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र उन कैंडिडेट्स को बनाना होगा जिन्होंने, जिनकी फ़ीस कम लगी थी फॉर्म फिल करते टाइम, जिन्होंने अपनी यानी आय कम बताई थी फॉर्म फिल करने करते टाइम, और वो ही कैंडिडेट्स आय प्रमाण पत्र बनाए, और जिन्होंने पूरी फीस दी है फॉर्म फिल करते टाइम समय उसे आय प्रमाण पत्र की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। अब आगे ग्यारहवा जो बात करें, बीएड एडमिशन डेट प्रमाण पत्र। साथियों ये महत्वपूर्ण है, जहाँ से आपने बीएड की है या बीएसटीसी की है उसका प्रमाण पत्र एडमिशन डेट, यानी कि डेट नहीं लिख के लानी है। पहले जब रीट प्री का जो पेपर हुआ था तो फॉर्म फिल करते समय एडमिशन डेट मांगी थी, अब आपको क्या, आपसे क्या मांगा जाएगा, प्रमाण पत्र मांगा जाएगा। तो प्रमाण पत्र आपको कॉलेज से ही लिखवा करके पहले ही तैयार रखना है, और बीएड का या बीएसटीसी का चरित्र प्रमाण पत्र भी आपको कॉलेज से लाना होगा जहां से आपने किया था। अब आगे बढ़ते हैं Documents वेरिफिकेशन में। ध्यान रखिएगा दो मूल आवेदन पत्र आपके पास होने चाहिए, मतलब जो आपने फॉर्म फिल किया था रीट का, उनकी दो कॉपी आपके पास होनी चाहिए, दो मूल आवेदन पत्र आपके पास होने चाहिए। और उसके बाद चौदहवें की बात करें, दो चरित्र प्रमाण पत्र आपके पास होने चाहिए, एक तो बीएड या बीएसटीसी कॉलेज से और दो अलग से है। उसके बाद रीट प्री 2022 प्रमाण पत्र, जो आपने रीट प्री किया है, रीट प्री जो पास किया है उसका 2022 का प्रमाण पत्र कि आप यानी कि रीट प्री है, एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है वो पास कर चुके हैं, वो प्रमाण पत्र होना चाहिए, इसकी फोटोकॉपी होनी चाहिए। अगर Reet Level 1 के है तो वो अपना यानी कि प्रमाण पत्र है वो दे लेके जाए। उसके बाद देखिए विवाहित या अविवाहित प्रमाण पत्र, ये अगर आप विवाहित हो तो आपका जो विवाह पंजीयन जो प्रमाण पत्र है वो होना चाहिए, और आपका यानी कि जो कितने बच्चे हैं वो भी प्रमाण पत्र आपके पास ही होना चाहिए। उसके बाद बात करें शपथ पत्र निर्धारित प्रारूप में, ये शपथ पत्र साथियों जब रिजल्ट जारी होगा तब साइट के ऊपर शपथ पत्र मिलेगा, घोषणा पत्र, वो आपको निकालना होगा। तो इससे पहले जो 16 मैंने और बताए हैं वो तैयार रखें। ये शपथ पत्र जब रिजल्ट होगा तो उसके बाद आपको प्रारूप आपको फिल करना होगा। उसके बाद बात करते हैं घोषणा पत्र निर्धारित प्रारूप में, ये प्रारूप भी रिजल्ट के साथ ही साइट के ऊपर डाला जाएगा, तो इसकी भी आप टेंशन मत लें, ये रिजल्ट आने के बाद आप तैयार कर सकते हो, बाकी आप रिजल्ट से पहले तैयार करिए। और उसके बाद देखिए पुलिस वेरिफिकेशन, ये जो पुलिस वेरिफिकेशन है ये ज्वाइनिंग मिलने के बाद आपको पुलिस वेरिफिकेशन करना होगा, इससे पहले पुलिस वेरिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, तो ये बाद का काम है। लेकिन वीडियो के साथ मैंने बता दिया कि आपको कौन-कौन से यानी कि Documents चाहिए। एक लास्ट जो है वो है बैंक पासबुक की कॉपी, और ये भी आपको कब चाहिए होगी, आफ्टर ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग के बाद। तो मतलब 18 Documents ऐसे हैं जो आपको क्या करना होगा, तैयार रखने होंगे और दो ज्वाइनिंग के बाद आपको यानी कि तैयार रखना होगा। तो इस तरह से ये Documents आपको चाहिएंगे। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको रीट से संबंधित और वीडियो चाहिए, कट ऑफ चाहिए कोई भी सब्जेक्ट की, उससे संबंधित वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और रीट लेवल सेकेंड इंग्लिश में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो भी आप ज़रूर बताइएगा। Thank you very much.